हाँ जी, आज हमारी प्रिपरेशन का डे 46 लेक्चर 15 यूनियन एग्जीक्यूटिव्स का लेक्चर 4। ठीक है, अभी तक हमने प्रेसिडेंट का ऑफिस पढ़ा, वाइस प्रेसिडेंट का ऑफिस पढ़ा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स किस तरीके से वो काम करते हैं, कैसे वो चुने जाते हैं, वो सारा हमने ऑफिस पढ़ा। अब आगे बढ़ते हुए आज का जो हमारा चैप्टर है, जो लास्ट टॉपिक है, वो है कि हमने प्रेसिडेंट की पावर्स के बारे में पढ़ना है कि प्रेसिडेंट की पावर्स क्या-क्या होती हैं। ठीक है, शुरुआत करते हुए सबसे पहले बात करते हैं कि पोजीशन ऑफ द प्रेसिडेंट क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन और हमारी पूरी पॉलिटी में। प्रेसिडेंट कहाँ स्टैंड करता है। देखो, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहुत अच्छे तरीके से समझाया था कि प्रेसिडेंट क्या पोजीशन ऑक्यूपाई करता है। देखो, प्रेसिडेंट की जो पोजीशन है occupies the same position as king under the English constitution. जैसे ब्रिटेन में राजा है वैसे ही प्रेसिडेंट इंडिया के अंदर है। वो हेड ऑफ द स्टेट तो है, पर not of the executives. Executives का हेड नहीं है। एग्जीक्यूटिव्स का हेड का क्या मतलब होता है? जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है, हेड ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है। हेड ऑफ द गवर्नमेंट इंडिया में जो होता है, कौन होता है? हेड ऑफ द गवर्नमेंट आपका प्राइम मिनिस्टर माना जाता है। ठीक है, तो president head of the state जरूर है, पर वो नॉट ऑफ द एग्जीक्यूटिव। देखो, पेपर में कभी हेड ऑफ द गवर्नमेंट की जगह वर्ड आ जाए हेड ऑफ द एग्जीक्यूटिव्स, ये इसलिए मैंने ये चीज, ये statement doctor B R Ambedkar ji की इस, इससे लिया है ताकि आपको ये चीज क्लियर रहे कि पेपर में कभी भी ये चीज आ गई ना तो आप कंफ्यूज ना हो जाओ। अगर एग्जीक्यूटिव वर्ड आ गया वो इन्हें ही रेफर किया जा रहा है। ठीक है, उसके बाद ही रिप्रेजेंट्स द नेशन, वो सारे देश को रिप्रेजेंट करता है, वो सारे देश का हेड है, पर उसे रूल नहीं करता, does not rule the nation, सारे देश के ऊपर राज नहीं है उसका। ठीक है, वो सारे इंडिया का एक सिंगल हेड जरूर है, फर्स्ट सिटीजन जरूर है, पर वो इंडिया के ऊपर कोई राज नहीं करता। He is the symbol of the nation, पूरे देश का सिंबल, यूनिटी का सिंबल ही प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है। ठीक है, उसकी पोजीशन एडमिनिस्ट्रेशन में सिर्फ एक सेरिमोनियल डिवाइस है, ceremonial device on a seal, यानी कि वही चीज कि वो सिर्फ नाम का हेड है, नॉमिनल हेड है, वो कोई भी फैसले खुद नहीं ले सकता, सारे फैसले वो with aid and advice of council of minister लेता है। ठीक है, तो बस वो सेरिमोनियल, बस कहने को ही हेड है, असली में हेड नहीं है, मतलब उसके पास कोई रियल पावर नहीं। ठीक है, तो ये सारी पावर्स क्या हैं जो उसके पास हैं, जो उसके मतलब नाम पे यूज की जाती हैं या उसके नाम पे एक्शन लिए जाते हैं, एक एक करके वो पढ़ते हैं। शुरुआत करते हैं प्रेसिडेंट का पार्लियामेंट के साथ जो रिश्ता है। देखो, मैंने आपको बताया था पार्लियामेंट के तीन हिस्से हैं, दो उसके हाउसेज हो गए।
एक आपका लोकसभा और एक आपका राज्यसभा। तीसरा हिस्सा जो मैंने आपको बताया था, जो हम कहते हैं प्रेसिडेंट इन पार्लियामेंट। आपका प्रेसिडेंट जो है वो जो पार्लियामेंट का हिस्सा माना जाता है, ठीक है। प्रेसिडेंट को पार्लियामेंट का हिस्सा क्यों माना जाता है? देखो, प्रेसिडेंट एक तरह से हेड है पूरी पार्लियामेंट का। बिना प्रेसिडेंट की परमिशन के ना पार्लियामेंट के सारे जितने भी एमपी हैं ना वो मिल सकते हैं, ना बिना प्रेसिडेंट की परमिशन के वो अपना सेशन खत्म करके घर जा सकते हैं। देखो, जब भी आपकी प्रेसिडेंट को, जब भी आपकी पार्लियामेंट की मीटिंग होनी होती है ना, मीटिंग से पहले एक मीटिंग होल्ड करने वाले हैं जहां पे सारी डिस्कशन होगी, वो जो लेटर भेजा जाता है उसे कहते हैं समन। प्रेसिडेंट ही सारे एमपीज को समन भेजता है कि आइए, लोकसभा के एमपीज को भी, राज्यसभा के एमपीज को भी। लोकसभा और राज्यसभा दोनों अलग अलग हाउस हैं। जो पुरानी पार्लियामेंट की बिल्डिंग थी उसमें दो अलग अलग साइड पे, एक साइड पे लोकसभा, एक साइड पे राज्यसभा, इस तरीके से अलग अलग थे। जो नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग है उसके अंदर भी ऐसे दो अलग अलग हाउसेस हैं, लोकसभा का अपना हाउस, राज्यसभा का अपना हाउस। इस तरीके से दो अलग अलग हाउस हैं, दोनों के एमपीज अलग अलग हैं। जब भी लोकसभा ने मिलना है, लोकसभा के सारे मेंबर्स को समन चला जाएगा कि आइए मीटिंग में कंट्रीब्यूट कीजिए। इस समन के अंदर किस दिन मिलना है, किस टाइम मिलना है और कौन सी जगह मिलना है, ये तीनों चीजें लिखी होती हैं इस समन के अंदर, ठीक है। देखो जगह, अब जैसे पुरानी पार्लियामेंट की बिल्डिंग थी, अब नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग बन गई। अब अगर कभी प्रेसिडेंट का मन करे कि पुरानी बिल्डिंग में ही दोबारा मीटिंग होल्ड करनी है, वो प्लेस में लिख देगा ओल्ड पार्लियामेंट बिल्डिंग, ठीक है। जहां पे प्रेसिडेंट परमिशन देगा वो वहीं पे इकट्ठे हो सकते हैं। जिस डेट जिस टाइम बुलाएगा उसी टाइम उन्हें आना पड़ेगा, ठीक है। और उस टाइम से माना जाता है कि सेशन शुरू हो गया आपका, लोकसभा जैसे सेशन में बैठ गई है, फिर राज्यसभा आपके सेशन में बैठ गई। ये मैं अभी आपको शॉर्टली सेशन कैसे काम करते हैं ये भी आज के लेक्चर में समझा दूंगा, फिर आगे हमने पार्लियामेंट पढ़नी है, ये नॉलेज वहां पे भी काम आएगी। उसके बाद आगे बात करें प्रोरोग की। देखो जब आपका सेशन खत्म हो जाता है, लोकसभा की सारे जितने उन्होंने बिल पास करने थे, कोई डिस्कशन करनी थी, सेम राज्यसभा ने भी कोई बिल पास करने थे, डिस्कशन करनी थी, सब हो गया। उसके बाद आपके लास्ट में प्रेसिडेंट एक फिर से लेटर भेजता है सारे के सारे लोकसभा और राज्यसभा के जिसका भी सेशन था, उन्हें लेटर भेज देता है सारे एमपीज को कि thank, अब अगली बारी मिलेंगे। तो ये दोनों चीजें, मिलने का लेटर और जाने का लेटर, ये दोनों चीजें आपकी प्रेसिडेंट जारी करता है, ठीक है। इसके अलावा जो उसके पास पावर है वो है डिसॉल्व करने।
ठीक है, डिसॉल्व करने की। डिसॉल्व करने की कैसे, मतलब कि आपका दे, देखो हमने पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर सिर्फ तब तक प्राइम मिनिस्टर रहता है जब तक उसके पास मेजॉरिटी सपोर्ट है लोकसभा की। अब लेट्स सपोज या तो पाँच साल टर्म जो लोकसभा का है वो पूरा हो गया, या ऐसी कोई सिचुएशन आती है कि कोई भी पर्सन प्राइम मिनिस्टर बन ही नहीं पा रहा, तो होता क्या है, या तो टर्म पूरा हो गया या कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं बन पा रहा, किसी के पास भी मेजोरिटी नहीं है। ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि दोबारा से इलेक्शन कॉल करने जरूरी है, पर दोबारा मतलब सारे इलेक्शन दोबारा से होंगे, दोबारा से लोग चुने जाएँगे। तो अगर दोबारा से इलेक्शन हो रहे हैं तो पुरानी पहले लोकसभा को डिसॉल्व करना पड़ता है, खत्म करना पड़ता है, फिर नई लोकसभा बनती है, मतलब फिर दोबारा से री इलेक्शन होता है। तो डिसॉल्व करने के जो ऑर्डर हैं वो प्रेसिडेंट जारी करता है, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद अगली जो प्रेसिडेंट की पावर है पार्लियामेंट के साथ, देखो पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट ना दो बारी स्पीच देने आता ही आता है। एक तो है कि जब जनरल इलेक्शंस होके हटते हैं, जनरल इलेक्शंस का मतलब है जब नई लोकसभा इलेक्ट होके ही हटती है, बस अभी जैसे, जैसे 2019 में इलेक्ट हुई, ठीक है, जब आपके इलेक्शन हुए पहली बारी लोकसभा के सारे एमपीज लोकसभा में आके बैठ रहे हैं, तो हमेशा वहाँ पे प्रेसिडेंट स्पीच देने आता है कि देखो आपसे आता है लोगों को बताने के लिए कि तुम सबसे क्या तुम्हें काम करना है, ठीक है, मतलब मोटिवेशन स्पीच एक तरह से। उसके अलावा हर साल जो पहला सेशन होता है, देखो हमारे यहाँ पे सबसे पहला सेशन आपके फेब के साथ ही शुरू होता है, फर्स्ट फेब के साथ, वो है आपके बजट सेशन। आप देखना बजट सेशन के पहले दिनों में ही आपका प्रेसिडेंट आता ही आता है और वो आके स्पीच देगा। उस स्पीच के अंदर बेसिकली एक तरह से प्रेसिडेंट ये बोलता है कि पिछले एक साल में सरकार ने क्या-क्या काम किए, मतलब वो स्पीच जो उस टाइम की गवर्नमेंट होती है उन्होंने ही तैयार करके दिए होते हैं, वो बस उस स्पीच को पढ़ देता है, ठीक है। तो उसमें उस स्पीच को अगर आप सुनोगे उसमें इसलिए प्रेसिडेंट रेफर कर रहा होता है कि my government did this, my government did that, my government, my government असली तो प्रेसिडेंट ने खुद तो बस स्टैंप ही लगा रहा है ना, साइन ही कर रहा है, असली काम तो सारा का सारा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कर रहे हैं, पर क्योंकि वो गवर्नमेंट सारे ऑर्डर साइन प्रेसिडेंट के नाम पे होते हैं, इस कारण उसे गवर्नमेंट रेफर, प्रेसिडेंट अपनी गवर्नमेंट रेफर कर रहा होता है, ठीक है। तो ये दो ओकेजन्स पे आपके प्रेसिडेंट स्पीच देता ही देता है, ठीक है। इसके अलावा भी वो कभी और भी आके स्पीच देना चाहे पार्लियामेंट में वो दे सकता है। ये चीज हम सेम चीज, अ, पार्लियामेंट के चैप्टर में भी पढ़ेंगे, पर यहाँ पे बस एक बारी बताने के लिए जरूरी था। अब देखो सेशंस को समझाने के लिए एक खाली डायग्राम है अभी।
सेशंस को समझाता हूँ। ये जो सेंटर वाली लाइन है जो पूरी लंबी खींची हुई है एरो के साथ, इसे पूरा एक साल मान लीजिए, ठीक है, पूरे एक साल जैसे चल रहा है, ठीक है। ऊपर वाला जो हिस्सा है ये एक तरह से मान लीजिए लोकसभा का है और नीचे वाला हिस्सा राज्यसभा का है, ठीक है। मैं आपको सेशन समझा दूँ। देखो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है कि पार्लियामेंट को साल में कितनी बारी मिलना चाहिए, इसके ऊपर क्या कंडीशन है। कोई कोई रिक्वायरमेंट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लिखी हुई। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सिर्फ एक चीज लिखी हुई है, वो है कि आपका को कभी भी, देखो एक चीज मैं तुम्हें क्लियर कर दूँ अगर किसी को ये डाउट भी हो, आपकी पार्लियामेंट कभी भी लगातार काम नहीं कर रही होती। आपके एमपीज को क्योंकि अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी रहना है, मिनिस्टर्स को और भी काम करने हैं, तो सारा साल पार्लियामेंट काम नहीं करती। पार्लियामेंट बीच में कुछ कुछ दिन काम करती है। जो व्हाइट व्हाइट हिस्से हैं साल के, ये मान लो कि बस इतने इतने हिस्से इन्होंने काम किया है, बाकी सारा टाइम जो बीच में गैप होता है जब पार्लियामेंट नहीं काम करती, इसे पार्लियामेंट में कहते हैं कि रिसेस हुई हुई है, ठीक है। चाहे लोकसभा का हाउस है तो लोकसभा की रिसेस है, राज्यसभा का हाउस है तो राज्यसभा की रिसेस हुई है। <clears throat> और दूसरी चीज मैं यहाँ पे बता दूँ कि लोकसभा और राज्यसभा का सेशन एक साथ शुरू हो और एक साथ खत्म हो, ये भी कोई जरूरी नहीं होता। जैसे इस डायग्राम में मैंने इसीलिए यहाँ पे दिखाया कि देखो ये मतलब एक तरह से जो लाइंस बनाई हैं इस चीज को रिप्रेजेंट करने के लिए बनाई है कि सेशन कब शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे लोकसभा का सेशन थोड़ा सा जल्दी शुरू कर दिया मैंने, राज्यसभा का सेशन बाद में शुरू किया। लोकसभा का सेशन खत्म भी जल्दी हो गया, राज्यसभा का सेशन खत्म भी लेट हुआ। तो ये इनकी मर्जी होती है कब मिलना है कब जाना है, ठीक है, इसके ऊपर क्लियर है। सेशंस की कोई मिनिमम मिनिमम या मैक्सिमम लिमिट नहीं है। अब इस चीज के ऊपर वापस आते हुए कि एक साल में कितने सेशंस करवाने हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी नंबर नहीं लिखा हुआ। कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ एक लाइन लिखी है कि ये जो रिसेस वाला पीरियड है ना, मतलब जो जो दो सेशंस में गैप है, ये गैप कभी भी not more than six months, ये गैप कभी भी not more than six months नहीं होना चाहिए। मतलब छह, क्लियर है, छह महीने से ज्यादा गैप कभी नहीं होना चाहिए, ये इसके अंदर क्लियरली लिखा हुआ है, ठीक है। छह महीने से ज्यादा गैप नहीं होना चाहिए। तो ये रिसेस, रिसेस कभी भी छह महीने से ज्यादा नहीं हो सकती। तो छह महीने मतलब साल, बारह महीने का हमारा साल है, मतलब साल में कम से कम इनडायरेक्टली हम डिराइव कर सकते हैं, कम से कम दो सेशन तो होल्ड करने ही पड़ेंगे। छह महीने का गैप डाला भी तो अगले छह महीने से पहले एक सेशन और होल्ड करना पड़ जाएगा, तो एक साल में दो सेशन तो होंगे ही होंगे, ठीक है। यूजुअली हम क्या देखते हैं जो इंडिया के अंदर वैसे जो फॉलो किया जाता है, हमारे यहाँ पे तीन हम होल्ड कर लेते हैं। फिर से मैं रिपीट कर दूं, ये प्रीवियस ईयर पेपर का भी कोई क्वेश्चन है, स्टेटमेंट बन के आई थी।
कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी लिमिट नहीं लिखी हुई कि एक साल में मिनिमम या मैक्सिमम कितने होने चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ़ ये लाइन लिखी। पेपर में क्वेश्चन क्या आ गया था? पेपर में क्वेश्चन ये आ गया था कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि हमें साल में तीन सेशन होल्ड करने पड़ेंगे, वो गलत है। हमारे इंडिया में हमने एक एक तरह से कन्वेंशन बना ली है कि हम तीन सेशन होल्ड कर लेते हैं। कई बार उससे ज़्यादा भी होल्ड हो जाते हैं, ठीक है, पर हम तीन यूजली होल्ड कर लेते हैं। तीन कौन से कौन से उनका हमने नाम रखा हुआ है, ठीक है। सबसे पहले साल में बजट सेशन होता है, फिर जो आपका जून जुलाई के टाइम होता है, हमने उसे नाम दिया हुआ है मॉनसून सेशन, और बाद में जो आपका दिसंबर के टाइम होता है उसे हम विंटर सेशन कह देते हैं, ठीक है। नवंबर के लास्ट से लेके दिसंबर के अंदर कहीं हम शुरू करते हैं, सबसे छोटा सेशन होता है कुछ ही दिनों का। तो ये हम तीन सेशन होल्ड कर लेते हैं, ठीक है। होल्ड करने को कई बारी कई बारी इमरजेंसी सेशंस भी बीच में हमने बुला लेते हैं, एक एक, एक दिन का भी सेशन हो जाता है, बस आज बुलाया कल भेज दिया, वो भी सेशन माना जाता है। अगर एक दिन भी पार्लियामेंट इकट्ठी होगी, कोई मिनिमम डेज भी नहीं है कि कितने दिन का सेशन बुलाना है, फिर मतलब कर सकते हैं, ये करते नहीं है क्योंकि खर्चा बहुत ज्यादा होता है जब भी लोकसभा बैठती है। एक दिन का एक हाउस का खर्चा, अगर सारा दिन हाउस बैठा है, कम से कम खर्चा पांच करोड़ है। इस कारण सारे दिन का सेशन और मतलब सारा साल नहीं चला के रखते क्योंकि खर्चा बहुत ज्यादा है। तो तुम कहोगे पांच करोड़ कहाँ लग रहा है, ठीक है। सारी पार्लियामेंट की बिल्डिंग की इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, उसके बाद सिक्योरिटी अरेंजमेंट जो सबसे महंगी चीज है, उसके बाद आ, जो अंदर फैसिलिटीज ऑफर करनी है, उसके बाद प्रेस को जो जगह देनी है, हर चीज कहीं ना कहीं कॉस्ट कर करके, मतलब छोटी छोटी चीज, पेपर की कॉस्ट, वो सब कुछ पढ़ते पढ़ाते कहीं कहाँ की कहाँ पहुंच जाते। चलो अब इससे चलते हुए देखो, जब भी किसी भी सेशन, किसी भी हाउस में बैठना होता है, वो तब तक नहीं बैठ सकते जब तक प्रेसिडेंट से समन नहीं आ जाएगा। प्रेसिडेंट ने लिखा होगा समन में कौन सी डेट, कौन से टाइम और कौन सी जगह पे मिलना है। तो यहाँ पे इस दिन बुलाया, इतने बजे बुलाया, ये सब कुछ इस समन में लिखा होगा, ठीक है। यहाँ के समन में इनकी डेट, इनका टाइम, अलग अलग डेट टाइम सब हो सकता है। जैसे मैंने आपको बताया नहीं, एक साथ मिलना जरूरी नहीं, एक साथ जाना भी जरूरी नहीं। जब भी इनका काम खत्म हो जाता है, ये प्रेसिडेंट को मैसेज भिजवा देते हैं कि हमारा काम हो गया, ठीक है, जिसके लिए हम इस पर ही मिले थे वो काम हो चुका है। तो प्रेसिडेंट प्रोरोग के ऑर्डर जारी कर देता है, आर यू, ठीक है, प्रोरोग के ऑर्डर जारी कर देता है कि थैंक यू, इस बारी का सेशन खत्म होता है। अब जैसे लोकसभा रिसेस पे चली गई है, राज्यसभा जब उसका प्रोरोग होगा वो रिसेस पे चली गई है। अगली बारी सेशन लेट्स सपोज दोनों ने एक ही दिन शुरू करना है, दोनों के पर समन अलग अलग ही जाएंगे, लोकसभा के एमपीज को उनके समन, राज्यसभा के एमपीज को उनके समन।
कि इस दिन अपने मतलब लोकसभा के मेंबर्स को बोला जाएगा राज्यसभा के हाउस में। फिर यहाँ पे मिले देखो एक साथ, लोकसभा थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम बैठी, राज्यसभा जल्दी चली गई। फिर उसके बाद फिर से अगली बार एक टाइम पे मिले मिले एक टाइम पे चले गए, ठीक है। फिर राज्यसभा पहले मिल गई, लोकसभा बाद में पर गए एक साथ। कुछ भी हो सकता है, कोई भी कॉम्बिनेशन कुछ भी बन सकता है। इस तरीके से ये सारे के सारे आपके पार्लियामेंट के सेशन काम करते हैं। जो डेली एक्टिविटी है वो आपकी ऑब्वियसली वो मैसेज कैसे भेजा जाता है वो सब कुछ वो पार्लियामेंट के चैप्टर में पढ़ेंगे, पर एक बेसिक आउटलुक को आपको यहाँ देना जरूरी था और बीच के पीरियड को क्या कहते हैं, कितना टाइम, ताकि आप समझ सको ये जो आपके प्रोरोग, समन, इन सारी चीजों को। और आगे एक और चीज मैंने अभी पढ़ानी है इसके पावर्स में, वो भी चीज, ठीक है। अगली चीज है देखो लेजिस्लेटिव पावर्स में पार्लियामेंट के कनेक्शन में। देखो जब आपके पार्लियामेंट कोई बिल पास करते हैं ना, जब पार्लियामेंट कोई भी कानून बना रही होती है ना, उन सारी चीजों को बिल रेफर किया जाता है। बिल का मतलब होता है ये अभी फाइनल नहीं है, ये अभी कानून नहीं बना। किसी भी चीज को कानून बनने के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए किसी भी चीज को कानून बनने के लिए लोकसभा और राज्यसभा इन दोनों हाउसेस को उस बिल को पास करना जरूरी है। उसके बाद वो बिल जाता है प्रेसिडेंट के पास, फिर प्रेसिडेंट को भी उसके ऊपर साइन करने जरूरी हैं। अगर प्रेसिडेंट ने साइन नहीं किए तो वो बिल ही रह जाएगा, वो यानी कि अभी फाइनल नहीं हुआ। जिस दिन प्रेसिडेंट ने साइन किए ना, उसके पीछे देखना बिल की जगह एक्ट लिखा जाता है। जिस दिन एक्ट वर्ड आ गया यानी कि ये कानून बन चुका है, अब इसे एनफोर्स किया जाएगा, अब इसे लागू करवाया जाएगा, ठीक है। ये दोनों टर्मिनोलॉजीज में यही फर्क होता है। बिल का मतलब है वो चीज अभी कानून में लागू नहीं हुई है, कहीं ना कहीं पेंडिंग है, लोकसभा में पेंडिंग हो सकती है, राज्यसभा में पेंडिंग हो सकती है, या प्रेसिडेंट के साइन पेंडिंग हो सकते हैं। अगर जिस दिन ये तीनों स्टेजेस होगी, लोकसभा ने पास कर दिया, राज्यसभा ने पास कर दिया, प्रेसिडेंट ने भी साइन कर दिया, उस दिन ये बिल बन जाएगा एक्ट, ठीक है, यानी कि ये चीज लागू हो गई है। क्लियर है? नई चीज लागू हो गई है। क्लियर है? अब प्रेसिडेंट को हर बारी साइन करना जरूरी नहीं होता, प्रेसिडेंट अपने साइन विद होल्ड भी कर सकता है। प्रेसिडेंट कह सकता है कि नहीं मैं साइन नहीं करूंगा, ठीक है। प्रेसिडेंट, ये प्रेसिडेंट मतलब पहला ऑप्शन तो है प्रेसिडेंट साइन ही कर दे, दूसरा ऑप्शन है प्रेसिडेंट मना कर दे कि मैं साइन नहीं करूंगा। मना करने के भी अलग अलग तरीके हैं, वो आगे जाके बताऊंगा, वीटो, ठीक है, कैसे काम करती है वो आगे जाके बताऊंगा। और तीसरी जो चीज है बिल रिटर्न कर देना पार्लियामेंट को रिकंसिडरेशन के। प्रेसिडेंट वापस लोकसभा राज्यसभा के पास बिल भेज सकता है कि एक बारी दोबारा से सोच लो ये बिल पास करना है या नहीं करना। अगर लोकसभा और राज्यसभा ने फिर से बिल पास कर दिया, फिर प्रेसिडेंट मना नहीं कर सकता, फिर प्रेसिडेंट को साइन करने ही पड़ेंगे, फिर प्रेसिडेंट डिनाई नहीं कर सकता।
ठीक है, ये तीसरे ऑप्शन में ये होता है कि प्रेसिडेंट एक बार ही उन्हें दोबारा सोचने के लिए कह सकता है कि फिर सोच लो ये बिल पास करना है या नहीं करना। और उन्होंने फिर पास कर दिया तो प्रेसिडेंट को साइन करना ही पड़ता है। सिर्फ़ एक बारी रिकंसिडर करवा सकता है और रिकंसिडर करवाने के बाद फिर वो विद होल्ड भी नहीं कर सकता, उसे फिर साइन करने ही पड़े। ठीक है? यानी कि उसके पास तीन ऑप्शन है, या तो बिल के ऊपर पहली बारी में साइन कर दे, या कह दे कि मैंने साइन करने ही नहीं है, या तीसरा ऑप्शन है कि एक बारी पार्लियामेंट के पास फिर बिल भेज देना कि फिर से सोच। पर तीसरे ऑप्शन में लिमिटेशन है कि अगर एक बारी फिर से पास कर दिया लोकसभा राज्यसभा ने, फिर प्रेसिडेंट को साइन करने ही पड़ेंगे, फिर वो मना नहीं कर सकते। ठीक है, ये चीज़ यहाँ। अब इससे आगे बढ़ते हुए आ, जब भी इधर हाउस ऑफ़ द पार्लियामेंट जो है वो नॉट इन सेशन है, ठीक है, जब भी दोनों हाउस से जो पार्लियामेंट के हैं अगर वो दोनों ही सेशन में नहीं है, ठीक है, ये अगले पेज से बता देता हूँ इसमें। ओह हाँ, देखो अगर दोनों पार्लियामेंट के हाउस ही सेशन में नहीं है और कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे किसी कानून की अर्जेंटली ज़रूरत है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ने इसका भी एक रास्ता दिया हुआ है, आर्टिकल 123। आर्टिकल 123 एक कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल है, इसमें प्रेसिडेंट के पास पावर है कि कोई भी चीज जिसके ऊपर आपकी यूनियन पार्लियामेंट कानून बना सकती है उसके ऊपर टेम्पररी तौर पे प्रेसिडेंट भी कानून बना सकता है। ठीक है, कोई भी ऐसी चीज जिसके ऊपर आपकी पार्लियामेंट कानून बना सकती है उसके ऊपर आपका प्रेसिडेंट भी कानून बना सकता है। पर ये पावर सिर्फ़ तब लागू होती है या तो दोनों हाउसेस सेशन में नहीं है, यानी कि यहाँ पे चलते हैं, यानी कि ये जैसे यहाँ पे गैप था, एक बार कर देता हूँ, यानी कि जैसे यहाँ पे कोई इमरजेंसी आ गई है, इस टाइम पे आपके दोनों हाउसेज ही सेशन में नहीं है, ये व्हाइट वाला हिस्सा सेशन वाला है, यहाँ पे दोनों हाउसेज ही सेशन में नहीं है, तो प्रेसिडेंट यहाँ पे आर्टिकल 123 यूज कर सकता है और कोई भी कानून जो पार्लियामेंट बना सकती थी उस कानून को बना देगा। ठीक है, पर ये कानून हमेशा के लिए नहीं चलेगा क्योंकि देखो प्रेसिडेंट की पावर नहीं है कानून बनाने की। ये कानून सिर्फ़ तब तक वैलिड होता है जब तक वो हाउसेस दोबारा से सेशन में ना जाए। जिस दिन वो हाउसेस दोबारा से सेशन में आ गए उस दिन से छह हफ़्ते का टाइम होता है, सिक्स वीक्स का टाइम होता है, जिसके बीच बीच में वो पार्लियामेंट को बिल पास करना ही पड़ेगा। अगर पार्लियामेंट ने बिल नहीं पास किया तो प्रेसिडेंट ने जो कहा हूँ, और एक और एग्जांपल से भी बता देता हूँ। एग्जाम्पल इस बार लेता हूँ, कहाँ कौन से पहले मिल रहा है, चलो जल्दी चलेगी, इन सबकी स्टार्टिंग यहाँ रखी है। चलो हाँ। चलो दो एग्जांपल देता हूँ। एक तो देखो लेट्स सपोज यहाँ इमरजेंसी पड़ गई, ठीक है, एक एग्जांपल यहाँ और एक एग्जांपल यहाँ, और एक तीसरा एग्जांपल मान लो यहाँ किसी टाइम जरूरत पड़ गई थी, ठीक है, साल की कंटिन्यूएशन, फिर ये आगे से यहाँ दोबारा शुरू है, ठीक है, तो चाहे इस लाइन को मैं यहाँ बना देता हूँ, तीन एग्जाम्पल देता हूँ आपको। अब A example, B example, C example, तीन एग्जाम्पल। ए एग्जाम्पल को सबसे पहले कंसिडर करते हैं। यहाँ पे नो हाउस इन सेशन है, कोई भी हाउस सेशन में नहीं है, ना लोकसभा है ना राज्यसभा है, दोनों रिसेस पे हैं। प्रेसिडेंट आर्टिकल 123 यूज करेगा, कोई भी कानून जो ये बना सकते थे उस कानून को बना देगा। ये कानून की वैलिडिटी तब तक रहती है जब तक पार्लियामेंट फिर से ना मिले, जब जो आपकी हाउसेज हैं वो दोबारा ना मिल जाए। जिस दिन उनका सेशन शुरू हो गया उस डेट से छह हफ्ते का टाइम है इन दोनों हाउसेस को, मतलब दोनों हाउसेस के पास टोटल करके छह हफ्ते का टाइम है। छह हफ्ते के अंदर अंदर लोकसभा और राज्यसभा दोनों को बिल पास करना है। अगर उन्होंने बिल नहीं पास किया, जो भी प्रेसिडेंट ने मतलब कानून बनाया था उस चीज को इन्होंने मंजूरी नहीं दी, छह हफ्ते बाद वो प्रेसिडेंट का बनाया हुआ कानून खत्म हो जाता है। ठीक है, यानी कि एक तरह से पार्लियामेंट की सहमति नहीं थी उस कानून के था, तो उन्होंने जोर जबरदस्ती से बिल बना लिया एक बारी, ठीक है, पर वो बिल आपका खत्म हो जाएगा अगर दोनों हाउसेस ने पास नहीं किया, तो छह हफ्ते बाद खत्म हो जाता है जब भी वो मिले। ठीक है, ये है पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल मैंने बी एग्जाम्पल क्यों लिखा है, अब मैं उस चीज की बात करता हूं। देखो बी एग्जाम्पल में राज्यसभा अभी भी, ये नीचे वाला एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, ये राज्यसभा है, ये लोकसभा है, कोई भी हो सकता था। इस पर एग्जाम्पल में देखो राज्यसभा अभी भी सेशन में है, व्हाइट एरिया है ना, ग्रीन एरिया लोकसभा पर रिसेस पे जा चुकी है। इस केस में क्या होगा, जब एक house, either of the house is not in session, कोई एक हाउस सेशन में नहीं है, कोई एक हाउस सेशन में नहीं है, यहाँ पे लोकसभा सेशन में नहीं है, राज्यसभा सेशन में, यहाँ पे भी प्रेसिडेंट आर्टिकल 123 यूज कर सकता है और कोई भी कानून बना सकता है क्योंकि दोनों हाउसेज नहीं मिले। अब इसमें क्या होता है, देखो यहाँ पे जो भी हाउस, मतलब यहाँ पे कानून बना दिया, ये कानून तब तक चलेगा जब तक दोबारा से वो हाउसेज नहीं मिल जाते और फिर से वही छह हफ्ते की डेडलाइन शुरू हो जाती है।
ठीक है। अब ये डेडलाइन की बात करें एग्जांपल सी से, मतलब एक हाउस भी सेशन में ना हो तब भी आर्टिकल 123 लग सकता है। अच्छा, एक और एग्जांपल बताता हूँ, डी एग्जांपल। अगर दोनों हाउसेस सेशन में हो तब आर्टिकल 123 नहीं लगता। जब आपकी पार्लियामेंट बैठी हुई है तो पार्लियामेंट ही कानून बनाएगी, तब नहीं प्रेसिडेंट बना सकता। यहाँ पे कोई एग्जाम्पल बनता ही नहीं। अगर पार्लियामेंट सेशन में है, दोनों हाउसेस सेशन में है, तब आर्टिकल, तब प्रेसिडेंट आर्टिकल 123 जो ऑर्डिनेंस का है उसे नहीं यूज कर सकता। क्लियर है ये चीज। अब तीसरा एग्जाम्पल जो था हमारा सी एग्जाम्पल, उस चीज को हम पढ़ें। देखो यहाँ पे सेशन में let's suppose यहाँ पे आपके प्रेसिडेंट ने आर्टिकल 123 यूज किया और आपका ऑर्डिनेंस बना दिया। ऑर्डिनेंस के बाद अब यहाँ पे देखो लोकसभा पहले सेशन में आ गई है, राज्यसभा बाद में सेशन में आई है। अब तो फिर दोनों की डेट ही अलग-अलग होगी, इसकी डेट पहले इसकी डेट बाद में है, तो मैं छह हफ्ते कहाँ से कंसिडर करूँ, ये भी तो सोचना जरूरी है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने इसे भी सोचा, जो भी हाउस लेटर डेट को बैठेगा, जो भी हाउस बाद में सेशन में आएगा, उसकी डेट से शुरू होंगे छह हफ्ते। ठीक है, जो पहले बैठ के उससे नहीं छह हफ्ते शुरू होंगे, बाद वाले हाउस की डेट से छह हफ्ते शुरू होते हैं। ठीक है, इस चीज को याद रखना इस तरीके से। क्लियर है? तो ये सारी की सारी चीज इस तरीके से। तो ये है प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। ऑर्डिनेंस में बस वो ऐसे कानून नहीं बना सकता जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया जा रहा हो, ठीक है, या ऐसा कोई कानून जो कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट कर रहा हो, ऐसी कोई चीजें ऑर्डिनेंस में नहीं बनाई जा सकती। कॉन्स्टिट्यूशन को वो अमेंड नहीं कर सकता, या कोई वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में कानून नहीं बना सकता प्रेसिडेंट। बाकी कोई भी का, कानून जो आपकी पार्लियामेंट बना सकती है वो आपका प्रेसिडेंट भी बना सकता है, पर उसकी वैलिडिटी है not more than six weeks वो चलेगा बस, from the date of parliament जब भी वो मिले। ठीक है, क्लियर है? नेक्स्ट जो है वो है आपकी जुडिशियल पावर्स प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट की जुडिशियल पावर्स। अब देखो प्रेसिडेंट की जुडिशियल पावर्स क्या है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और बाकी जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उन सबको अपॉइंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कराता है। ठीक है, तो कोई भी जो आपके चीफ जस्टिस रहे हैं या आगे आने वाले हैं, सबको जो ओथ है ऑफिस संभालने से पहले, चाहे वो चीफ जस्टिस हो, बाकी सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी, जब भी उन्होंने ऑफिस सुप्रीम कोर्ट ज्वाइन करना है या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की पोजीशन ज्वाइन करनी है, उन्हें ओथ हमेशा प्रेसिडेंट के द्वारा दिलाई जाती है। ठीक है, ये आगे जाके हम जुडिशरी के चैप्टर में डिटेल में ये चीज पढ़ेंगे तो वहाँ जाके आएगा। ठीक है, और जज को अगर रिमूव करना है, रिमूव में भी प्रेसिडेंट के फाइनली साइन होते हैं। ठीक है कि प्रेसिडेंट रिमूव कर दिया गया है।
उसका रिमूवल का जो प्रोसेस है टू थर्ड वोट वो सारा वो हम आगे जाके पढ़ेंगे। ठीक है? क्लियर है? अभी हमने प्रेसिडेंट का रिमूवल करना है, पर वो हम गवर्नर के चैप्टर में करेंगे इम्पीचमेंट वहाँ पे मैं आपको गवर्नर कितनी आसानी से रिमूव हो जाता है, उसके साथ साथ मैं आपको प्रेसिडेंट करवा दूँगा, दोनों एग्जीक्यूटिव वहीं हो जाएँगे एक साथ। उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट के जो चीफ लीगल एडवाइजर हैं अटर्नी जनरल ऑफ़ इंडिया देखो attorney general of India government of India का टॉप लॉयर होता है। गवर्नमेंट को किसी भी कोर्ट में रिप्रेजेंट करना गवर्नमेंट का कोई भी केस लड़ना प्रेसिडेंट को किसी भी चीज़ की लीगल एडवाइस चाहिए, हर चीज़ देना अटर्नी जनरल ऑफ़ इंडिया का काम। ये आर्टिकल 76 के अंडर आता है और यहाँ पे सारे के सारे मतलब यहीं पे ये फ़ंक्शंस निभाता है आर्टिकल 76 में, ठीक है? तो अटर्नी जनरल प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है और कोई इसका फिक्स टेन्योर नहीं है अटर्नी जनरल का। प्रेसिडेंट के प्लेजर पे ही ऑफ़िस होल्ड करता है, जब प्रेसिडेंट ने कहा अटर्नी जनरल को रिजाइन करना पड़ेगा, छोड़ के जाना पड़ेगा। ठीक है, सारी मर्ज़ी इस केस में प्रेसिडेंट ऑब्वियसली मतलब प्रेसिडेंट की खुद की नहीं, वही काउंसिल ऑफ़ मिनिस्टर्स उसे कह रहे हैं। ये अपने आप ही सपोज़ करके चलना। इसमें से कोई भी पावर प्रेसिडेंट की अपनी नहीं है, हर चीज़ वो काउंसिल ऑफ़ मिनिस्टर्स के कहने पे कर ठीक है, इसके अलावा प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट से भी कोई भी लीगल एडवाइस ले सकता है आर्टिकल 143 के अंडर, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट को एडवाइस देना ज़्यादातर केसेस में ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं है, वो सब कुछ हम आपकी सुप्रीम कोर्ट के चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है, जब आगे जाके वो कवर करेंगे। अब इसकी फाइनेंशियल पावर्स, प्रेसिडेंट की फाइनेंशियल पावर्स क्या है? देखो, कोई भी जो आपका फाइनेंशियल बिल है, फाइनेंशियल बिल का मतलब होता है जिसके अंदर पैसे की बात हो। कोई भी आपका जो पैसे वाला बिल है, जैसे कि आपकी एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसे हम बजट कहते हैं, ये कोई भी पैसे का बिल पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस होने से पहले प्रेसिडेंट के साइन देने ज़रूरी हैं। प्रेसिडेंट को सबसे पहले साइन देने पड़ते हैं कि हाँ जाओ जाके इंट्रोड्यूस कर लो बिल। अगर प्रेसिडेंट ने साइन नहीं किए तो आपका बिल इंट्रोड्यूस नहीं ठीक है, क्लियर है? तो ये सारी चीज़ इस चीज़ से। इसके अलावा प्रेसिडेंट के पास हमेशा एक अलग से ना कंटीजेंसी फंड रखा गया है। कंटीजेंसी का मतलब है इंडिया के लिए एक इमरजेंसी फंड, ऐसी चीज़ के लिए जो सडन कोई एक्सपेंडिचर आ गए। देखो, क्योंकि इंडिया के अंदर सारा जो पैसा मिलता है ना सेंट्रल गवर्नमेंट को, वो तभी मिलता है जब उसके ऊपर पार्लियामेंट मोहर लगाती है। पार्लियामेंट के सिवा कोई पैसा नहीं निकाल सकता जब तक पार्लियामेंट मोहर नहीं निकालेगी। इसलिए ये सारी फाइनेंशियल बिल, ये सब कुछ पार्लियामेंट के आगे रखा जाता है, ठीक है, प्रेसिडेंट के साइन के बाद पार्लियामेंट के आगे रखा जाता है। पर अगर कोई इमरजेंसी आ गई, पार्लियामेंट सेशन में नहीं है, पार्लियामेंट मिल नहीं सकती, कुछ भी ऐसा है, तो पैसा कहाँ से आएगा? हमने ना 500 करोड़, ज्यादा नहीं है इंडिया के बजट के अकॉर्डिंग, पर हमने 500 करोड़ एक कंटीजेंसी रखा हुआ है कि अगर कभी भी इमरजेंसी पड़ जाए हम पैसा यहाँ से यूज कर लेंगे, बाद में इस फंड में और पैसा डाल देंगे। ये पैसा हमने प्रेसिडेंट के स्टैंप के अंडर रखा हुआ है। प्रेसिडेंट जब मर्जी यहाँ से पैसा विड्रॉ करके किसी भी काम के लिए यूज कर सकता है। मतलब फिर से ठीक है। इसके अलावा हर पाँच साल में प्रेसिडेंट फाइनेंस कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करता है, बनाता है। फाइनेंस कमीशन क्या है? फाइनेंस कमीशन का काम है सेंटर और सारी इंडिया की स्टेट्स में किस तरीके से पैसा बटेगा। देखो सेंटर गवर्नमेंट जितना पैसा कलेक्ट करती है सारा पैसा अपने पास नहीं रखती। ऑलमोस्ट जितना सेंटर गवर्नमेंट टैक्सेस, ड्यूटीज, हर चीज से पैसा कलेक्ट करती है ना, उसका 43% पैसा सारी स्टेट्स में बांट देती है, ठीक है, अलग-अलग डेवलपमेंट में। उसके बाद सेंटर अपनी स्कीम्स अलग से चलाती है जिसमें फिर से वो 60-60% कंट्रीब्यूट कर रही है। तो ये कितना पैसा बटेगा, किस क्राइटेरिया पे किस स्टेट को कितना पैसा मिलेगा, वो सब कुछ फाइनेंस कमीशन बताती है। हर पाँच साल में बनती है, ठीक है। तो इसे बनाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो फाइनेंस कमीशन का आगे चैप्टर भी आएगा, ठीक है, वहाँ जाके हम पढ़ेंगे। और ये एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट ये सब कुछ पार्लियामेंट के चैप्टर में भी आएगा। यहाँ पे हम सिर्फ पावर्स पढ़ रहे हैं, प्रेसिडेंट क्या क्या करता है। अगली चीज है, प्रेसिडेंट के पास एक बहुत बड़ी पावर है, किसी को भी किसी की सजा माफ कर देने से लेके, मतलब उसकी सजा कम कर देने से लेके माफी तक दे सकता है प्रेसिडेंट, मतलब बिल्कुल माफी। जैसे अगर किसी ने लेट्स सपोज मर्डर किया था, उसे प्रेसिडेंट के पास पावर है, उसे बाइज्जत बरी तक कर सकता है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट के पास ऑब्वियसली प्रेसिडेंट ऐसे अगर करने लगे बदनाम बहुत होंगे, तो वो करते नहीं है, पर उनके पास पावर जरूर दी गई है कि उन्हें कहीं पे भी लगता है कि शायद इस पर्सन के साथ गलत हुआ है, ट्रायल इसका गलत हुआ है, वो अपना खुद को ओपिनियन ले सकते हैं। मतलब वही फिर से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर डिसाइड करेंगे, पर वही बात है कि वो किसी को भी ऐसे फ्रीडम तक दे सकते हैं, बिल्कुल सारी सजाएँ खत्म कर सकते हैं। तो इसलिए अलग-अलग तरीके हैं, जैसे पार्डन का मतलब है सारी सजाएँ माफ कर देना, कंप्लीट सारी सजाएँ माफ। कम्यूटेशन का मतलब है एक, जैसे किसी को डेथ सेंटेंस मिला हुआ था, फांसी की सजा मिली हुई थी, उसकी जगह उससे उम्र कैद दे दी, जान बच गई पर वो जेल में रहेगा, उसे कहते हैं कम्यूट करवा दिया सब, ठीक है। ये भी प्रेसिडेंट के पास पावर है। रिमिशन, रिमिशन का मतलब होता है कि जो सजा मिली है, जैसे उम्र कैद मिली थी लेट्स सपोज, पर किसी पर्सन ने कहा कि देखो अब मेरा बिहेवियर ठीक है, मैं दोबारा नहीं करता, जो भी है, सजा कम करके सात साल कर दी गई। तो प्रेसिडेंट सजा मतलब वैसी रहेगी, जेल में ही रहेगा वो पहले पर्सन, पर उसकी सजा का पीरियड कम कर दिया गया, ठीक है। तो लेट्स सपोज किसी को दो साल की सजा मिली थी, उसे कम करके छह महीने का कर दिया। ऐसी सारी चीजें आपका प्रेसिडेंट कर सकता है।
नेक्स्ट है रिस्पाइट। रिस्पाइट का मतलब होता है, ये भी देखो इसका भी मतलब यही है कि सजा कम कर देना, लेसर लाइटर पनिशमेंट दे देना ओरिजिनल पनिशमेंट मतलब कॉम्यूटेशन का जैसे ही मतलब है रिस्पाइट का। पर जो रिस्पाइट होती है ना, ये किसी स्पेशल कंडीशन में दी जाती है, कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है, प्रेगनेंसी है, ऐसी चीजों में सजा का फॉर्म बदल देना, ठीक है। रिगरस की जगह नॉर्मल इंप्रिजनमेंट दे दी जिसमें पेरोल ये सब कुछ भी मिल सकता है, तो वैसी सारी चीजें कर सकते हैं। और लास्ट है रिप्राइव। रिप्राइव का मतलब है एक बारी के लिए सजा होल्ड पे डलवा दो। ये कब यूज होती है कि लेट्स सपोज किसी पर्सन को फांसी है अगले हफ्ते और उसने बाकी अभी सारे ऑप्शंस एक्सप्लोर ही नहीं किए हैं, वो सबसे पहले प्रेसिडेंट से रिप्राइव मांग सकता है कि एक मिनट मुझे थोड़ा टाइम दे दो, मेरी फांसी अभी के लिए पोस्टपोन करवा दो ताकि मैं बाकी ऑप्शंस भी एक्सप्लोर करके देख सकूँ मैं आपसे और क्या मांग सकता हूँ। तो टेम्पररी तौर पे रिप्राइव दे दिया जाता है कि चलो कुछ टाइम के लिए टाल दी गई है, ठीक है। कई बार लोग बार बार रिप्राइव मांगते रहते हैं, पहले पार्डन मांग लेंगे, पार्डन नहीं मिली, फिर रिप्राइव मांग लिया, कम्यूटेशन मांग ली, फिर नहीं मिली, ठीक है। तो ऐसे फांसी की सजाएं दिल्ली गैंग रेप में जो केस के जो क्रिमिनल थे उनके उनके साथ ही केस बड़ा बड़ा बना था कि उन्होंने दो दो तीन तीन साल अपनी सजाएं कम से कम भी डिले करवाई। लास्ट है मतलब वो ऐसे ही डिले टालते गए, बस ये सारी चीजों से अल्टीमेटली तो होना ही है, वही बात है, डिले बहुत हुआ। नेक्स्ट है वीटो पावर। देखो वीटो वर्ड का मतलब क्या होता है? वीटो का मतलब होता है power to say absolute no, मना कर देना। ये प्रेसिडेंट की पावर है किसी बिल के ऊपर ना साइन करने की, उस चीज को कहते हैं प्रेसिडेंट ने वीटो लगा दी। अब हमारे प्रेसिडेंट के पास तीन वीटोज हैं। पहली वीटो है एब्सोल्युटली नो, मना ही कर देना कि नहीं मैं नहीं इसके ऊपर साइन करने वाला, ये बिल ही गलत है। प्रेसिडेंट ये कर सकता है जब प्रेसिडेंट को लगे कि कोई चीज वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, प्रेसिडेंट साइन करने से मना कर सकता है, चाहे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने उसे बोला हो, वो मना कर सकता है, ठीक है। एब्सोल्यूट वीटो भी उसके पास प्रेजेंट है। उसके बाद है सस्पेंसिव वीटो। सस्पेंसिव वीटो जो मैंने अभी आपको बताया कि प्रेसिडेंट सस्पेंसिव वीटो का मतलब है कि पार्लियामेंट के पास दोबारा से बिल भेजता है रिकंसिडर करने के लिए, कि दोबारा से सोच लो ये बिल पास करना है या नहीं करना। पर अगर लोकसभा और राज्यसभा ने फिर से बिल पास कर दिया, फिर प्रेसिडेंट कोई वीटो नहीं यूज कर सकता, फिर उसे साइन करना ही पड़ता। लास्ट है पॉकेट वीटो, जो प्रेसिडेंट्स की सबसे फेवरेट वीटो है। इसमें क्या होता है, पॉकेट वीटो का मतलब है कि बस कागज जेब में डाल लिया, प्रेसिडेंट कहता है बस देखूंगा अभी टाइम नहीं है, सोचूंगा। ये होता है कि कंसिडर ही ना करो, जब तक मैं कंसिडर नहीं करता ना मैं ना कह रहा हूं ना मैं रिकंसिडर कह रहा हूं, बस अभी सोचा नहीं है मैंने इस बिल के बारे में, मतलब।
पॉकेट वीटो नाम यहीं से आया, बस जेब में डाल के भूल गए। ना जवाब देना भी तो नो ही है, तभी नहीं दे रहे होगे, पता ही है ना करनी है, ठीक है, बस करना नहीं चाहते, तो इस कारण इस तरीके से। तो ये हैं आपकी सारी के सारी पावर्स। ये था ये चैप्टर। Thank you and.